कोरोना एक बार फिर से डरा रहा है। अगर बात करें दिल्ली की तो बीते दिन 1600 से ज़्यादा मामले आए, 27 फीसदी के करीबन पॉजिटिविटी रेट रही और अगर पिछले 10 दिन हम देखें तो 35 से ज़्यादा दिल्ली में डेथ्स हो चुकी हैं। मेरे साथ में LNJP के MD डॉक्टर सुरेश है। सुरेश जी, इस आंकड़े को जब सुनते हैं तो डर सा लगता है।
जी हाँ, क्योंकि संक्रमण जो रेट है, पॉजिटिविटी रेट है, वो 25% से ज़्यादा है और जब भी इन्फेक्शन ज़्यादा होता है कम्युनिटी में तो काफ़ी सारे जो मरीज़ हैं वो कोरोना से उनके जो लक्षण हैं वो थोड़े बढ़ जाते हैं और हमने देखा कि जो एडमिशन है वो भी बढ़े हैं। हमारे पास अभी लोकनायक में 20 पेशेंट भर्ती हैं और ज़्यादातर पेशेंट वही हैं जिनको कि अन्य बीमारियां हैं।
और पूरी दिल्ली में देखिए 390 के करीबन है।
हाँ जी, हाँ जी। पर पॉजिटिविटी हमने यदि आप फर्स्ट वेव, सेकेंड वेव और थर्ड वेव की तुलना करें तो फिर भी जो हॉस्पिटलाइजेशन का दर है वो काफ़ी कम
हॉस्पिटलाइजेशन भले ही कम हो रहा हो सर, लेकिन पिछले दिनों हमने देखा कि 30 फीसदी के ऊपर तक पहुंच गई थी और अगर पिछले ही 10-12 दिन में हम देखें तो 35 से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। तो जो मरने वाले हैं किस तरीके के पेशेंट्स हैं?
है। ये वो पेशेंट हैं जिनको कि अन्य बीमारियां हैं। covid की वजह से प्राइमरी पर से डेथ कम हो रही है, सेकेंडरी रीजन से ज़्यादा डेथ हो रही हैं, जैसे कैंसर के पेशेंट हैं या डायलिसिस के पेशेंट हैं या ऑर्गन ट्रांसप्लांट वाले पेशेंट हैं या वो जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, यदि वो संक्रमित होते हैं तो उनमें डेथ का खतरा ज़्यादा रहता है। यदि नॉर्मल पेशेंट होता है जिसने कि दो या तीन डोज covid का लगाया है वैक्सीन का, उनमें डेथ देखने को नहीं मिल रहा है।
सर, अगर आसान भाषा में हम समझें तो आप ये कह रहे हैं कि जिनको गंभीर बीमारियां हैं उनके लिए ज़्यादा खतरनाक है।
जी हाँ, जी हाँ, गंभीर बीमारियां हैं या वो व्यक्ति जिनका एज 65 से ज़्यादा है, यानी कि जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, अभी काफ़ी सारे जो डेथ्स हो रही हैं उनकी हो रही हैं जो बुजुर्ग हैं, सत्तर साल के, 74 इयर्स के, इस तरह के जो डेथ्स हैं वो ज़्यादा हैं।
अभी अगर देखें तो 6000 से ज़्यादा एक्टिव मामले हैं और आपने कई वेव्स देखी हैं, तो क्या लग रहा है, क्या हम पीक की तरफ बढ़ रहे हैं या अभी और समय जाना है?
निश्चित रूप से ऑलरेडी ये पीक हो चुका है और जो हमारा सीवेज के सैंपल हम लेते हैं, वायरल लोड देखते हैं सीवेज में, तो उसके हिसाब से मार्जिनल डिक्रीज होना चालू हो गया है। तो अगले पाँच छः दिन में या एक हफ्ते में ये डाउनवर्ड ट्रेंड हमें देखने को मिलेगा।
मतलब आप कह रहे हैं कि अप्रैल के महीने में ही इसका जो है डाउन दिखने शुरू हो जाएगा।
शुरू हो जाएगा, निश्चित रूप से एक हफ्ते में ये डाउन होना शुरू हो जाएगा।
सर, अभी तक क्योंकि आप नए नए वेरिएंट्स के बारे में बात भी करते हैं, जो हम वेरिएंट देख रहे थे X B B one point one six वही है या कुछ आगे म्यूटेशन हुई है?
देखिए, सत्तर परसेंट से ज़्यादा केसेस में हमें X B B one point one six ही देखने को मिला है। अभी जो आंकड़े आए हमारे पास जीन सीक्वेंसिंग में, उसमें सत्तर परसेंट से ज़्यादा, सत्तर से अस्सी परसेंट यही मामले सामने आ रहे हैं और कोई नया वेरिएंट नहीं आया। X B B one point one six के ही मामले मेजोरिटी ऑफ केसेस में देखने को मिले हैं।
सर, आपने बताया कि जो एल्डर्स हैं या फिर जिनको गंभीर बीमारी को उनको तो परेशान कर ही रहा है, और कोई ऐसा वर्ग जिसको ज़्यादा इसकी चपेट में ज़्यादा आ रहे हों?
अभी हमारे पास बच्चे भी काफ़ी आ रहे हैं, बच्चे भी एडमिट हैं हमारे पास और एक तो अठारह दिन का भी बच्चा हमारे पास एडमिट हुआ है, क्योंकि मदर को संक्रमण हुआ था तो मदर से बच्चे को हो गया और अभी स्टेबल है। ज़्यादातर बच्चे हमारे ठीक हो के जा रहे हैं। अब एक भी बच्चे का डेथ हमारे अस्पताल में अभी नहीं हुआ है कोरोना की वजह से। जो भी डेथ्स हुई हैं उन्हीं लोगों की हुई हैं, या तो बुजुर्ग हैं या जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है या जिनको अनकंट्रोल डायबिटीज़ है, डायलिसिस है या टीबी की वजह से उनके फेफड़े ख़राब हैं, इन लोगों की ही डेथ कोविड की वजह से हुई है।
सर, दर्शकों को क्या सुझाव देंगे, कैसे बचाव करें?
देखिए, पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। पॉजिटिविटी ज़रूर ज़्यादा है, पर ज़्यादातर लोग घर पर ही ठीक हो रहे हैं। ज़्यादातर लोगों का ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप नहीं हो रहा है, कम नहीं हो रहा है। और यदि आपको तेज़ बुखार है, सांस में तकलीफ़ है और खांसी है तो आप डॉक्टर्स के पास ज़रूर जाइए, कोविड का अपना टेस्ट कराइए और आपको जो कोविड गाइडलाइंस हैं उसका पालन करना है, आपको मास्क लगाना है, हैंड हाइजीन पे ध्यान रखना है और आपको बहुत भीड़ भाड़ वाली जो जगह है उसको अवॉइड करना है।
बिल्कुल, तो एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि कोविड तेज़ी से बढ़ रहा है, लेकिन सावधानी बरतनी होगी और चाहे बच्चे हों या बूढ़े हों, सबको अपनी जद में ले रहा है, तो इसका बचाव यही है कि आप सावधानी बरतें। लेकिन बड़ी खबर ये है कि जिस तरीके से जो फिगर्स दिखा रही हैं उससे एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि अगले एक हफ्ते के अंदर इसमें गिरावट आनी शुरू होगी, यानी जो पीक है कोरोना का वो हमें जल्द देखने को मिलेगा। अपने वीडियो सहयोगी संजीत के साथ जितेंद्र भाटी, TV nine Bharatvarsh, Delhi.